मूवी स्टार्ट होती है जब बेंजी, ब्रांट और लूथर एक पैकेज को कवर करने की कोशिश कर रहे होते हैं। पैकेज एक प्लेन पर होता है और ये लोग प्लेन का सिस्टम हैक करने की कोशिश करते हैं। तभी ईथन की एंट्री हो जाती है। ईथन सबको बताता है कि वो प्लेन पे है और उसे अंदर जाना है, इसलिए डोर ओपन करो। बेंजी डोर ओपन करता है और ईथन पैकेज लेकर प्लेन पर पैराशूट के जरिए जंप लगा देता है। नेक्स्ट सीन में ईथन एक डिस्क शॉप पर जाता है जहाँ से उसको नेक्स्ट मिशन का मैसेज लेना होता है। शॉप पे लड़की उसको एक डिस्क देती है और वो इस डिस्क को सुनने के लिए एक ग्लास रूम में जाता है। मैसेज में एथन को बताया जाता है कि एथन ने जिस मिशन को रोका था वो सिंडिकेट का था और सिंडिकेट एथन को नहीं छोड़ेगा। सिंडिकेट एक ऑर्गेनाइजेशन है जो गवर्नमेंट ने इंटरनेशनल मैटर्स को डील करने के लिए बनाई थी। अब आईएमएफ और सीआईए मिलकर इन मैटर्स को देख रही थी। यहाँ गवर्नमेंट आईएमएफ को भी बंद कर देती है और सारा काम सीआईए को ही दिया जाता है। दूसरी तरफ एथन को सिंडिकेट ने पकड़ लिया था, जहां से एक औरत एथन की मदद करती है भागने में। एथन एक फोन बूथ से ब्रांड को कांटेक्ट करके बताता है कि लंदन ऑफिस खत्म हो गया है, किसी ने एजेंट को मार दिया है और इस सब के पीछे सिंडिकेट का हाथ है। मेरे पास एक नाम है यानिक विंटर और एक फेस है जो कोई भी हो सकता है, तुम उसे ढूंढो। ब्रांड एथन को बताता है कि आईएमएफ को खत्म कर दिया गया है और अब कंट्रोल सीआईए के पास है। नेक्स्ट सीन में सीआईए हेड ब्रांड को कहता है कि एथन हंट का पता बता दो, वो डेंजरस है इसलिए उसको पकड़ना जरूरी है। छह महीने बाद सीआईए को एथन की इंफॉर्मेशन मिलती है। सीआईए एक टीम उस लोकेशन पर भेजती है, बट एथन वहां नहीं होता। उस लोकेशन पर एथन ने सारा होमवर्क कर रखा होता है कि सिंडिकेट क्या है और कौन-कौन से एजेंट्स उसके साथ काम कर रहे हैं। ये इंफॉर्मेशन सीआईए को मिल जाती है। सीआईए को बेंजी पर शक होता है कि उसका कांटेक्ट है ईथन के साथ और बेंजी एथन की मदद कर रहा है। सीआईए का हेड हंडले बहुत से क्वेश्चंस पूछता है बेंजी से, बट बेंजी को कुछ नहीं मालूम होता। नेक्स्ट बेंजी को एक पैकेज मिलता है और जिसमें ओपेरा कॉन्सर्ट की टिकट्स होती हैं। ये एथन ने भेजी थी। वो बेंजी से मिलना चाहता था। ये कॉन्सर्ट ऑस्ट्रेलिया में था। बेंजी जैसे ही ट्रेन से निकलता है, एथन उससे कांटेक्ट करता है और उसको एक पिक्चर भी भेजता है। ये बंदा सिंडिकेट का हेड है जो इस कॉन्सर्ट में आएगा। हमने खामोशी से अपना काम करना है। इस कॉन्सर्ट में चांसलर भी आता है, जिसको देख के बेंजी परेशान हो जाता है कि ये जगह सेफ नहीं है। इसके साथ वहाँ कुछ और लोग छुपकर वेपन्स भी लेकर आते हैं। इनमें एक गार्ड, एक लेडी और एक फ्लूट आर्टिस्ट भी होता है। लेडी और फ्लूट आर्टिस्ट चांसलर को मारने के लिए आते हैं, जबकि गार्ड उन पर नजर रख रहा होता है। एथन और बेंजी इस कॉन्सर्ट हॉल के कैमरास को हैक करके सब पर नजर रख रहे होते हैं। तभी बेंजी बताता है कि फ्लूट आर्टिस्ट बैक स्टेज पर है। एथन उसके पीछे जाता है। एथन को वो लेडी भी नजर आ जाती है। अब ये चार लोग वहां अपना अपना काम करने की कोशिश कर रहे होते हैं। एथन, फ्लूट आर्टिस्ट, लेडी और गार्ड काम ये था कि फ्लूट आर्टिस्ट और लेडी चांसलर को मारने आते हैं। गार्ड ने इन दोनों को उनके काम के बाद मारना था। एथन पहले ही फ्लूट आर्टिस्ट को मार देता है, फिर वो फ्लूट गन से लेडी को पॉइंट करता है। साथ ही गार्ड भी एथन को नजर आ जाता है। एथन यहाँ लेडी और गार्ड को शूट करने की बजाय चांसलर को जख्मी कर देता है, जिससे चांसलर नीचे गिर जाता है। दूसरी तरफ बेंजी आके गार्ड को रोकता है और लेडी गार्ड को शूट कर देती है। अब एथन, बेंजी और लेडी यहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। लेडी ईथन को मिल जाती है, बेंजी कार लेकर आता है। दूसरी तरफ चांसलर के गार्ड्स उसको सेफली ओपेरा हाउस से बाहर निकाल लेते हैं और गाड़ी में बिठा देते हैं। सीआईए हेड हनले परेशान हो जाता है कि बेंजी वहाँ क्या कर रहा था जब चांसलर का मर्डर हुआ। एथन बेंजी को वापस जाने का कहता है, मगर बेंजी उसको ये बताता है कि वो एक एजेंट है और वो वापस नहीं जाएगा। अब एथन सारी डिटेल बेंजी को बताता है सिंडिकेट के बारे में और कहता है कि हमें एल्सा को ढूंढना है। अब एल्सा लेन के पास जाती है और उसे कहती है कि अगर उसे एल्सा पर ट्रस्ट नहीं है तो वो उसे मार दे, क्योंकि उसने एक दूसरे शूटर को भी भेजा था चांसलर को मारने के लिए। लेन एल्सा से कहता है कि एथन को ढूंढो। एथन एल्सा के पीछे मोरक्को आ जाता है। यहाँ एल्सा एथन को लेन और सिंडिकेट के बारे में सारी डिटेल बता देती है। ब्रांट अपने पुराने साथी लूथर को कांटेक्ट करता है और उसकी मदद मांगता है ईथन को ढूंढने में, क्योंकि सीआईए भी ईथन को ढूंढ रहे थे और अगर ईथन सीआईए को मिल गया तो वो उसे मार देंगे। यहाँ एल्सा एथन को बताती है कि वो डबल एजेंट है और उसको भेजा गया है लेन के साथ काम करने के लिए ताकि लेन पर नजर रख सके। एल्सा कहती है कि सिंडिकेट की सारी इंफॉर्मेशन एक एजेंट ने चुरा कर एक सिक्योर कंप्यूटर फैसिलिटी में रख दी थी। वो एजेंट लेन को ब्लैकमेल करना चाहता था, बट लेन ने उसको मार दिया। अब लेन को पकड़ना है तो वो इंफॉर्मेशन इनके काम आ सकती है, मगर उस सिक्योर फैसिलिटी इंफॉर्मेशन निकालना नामुमकिन है। यहाँ बहुत ज्यादा सिक्योरिटी है। एथन एल्सा को एक आइडिया देता है जिस पर काम करके एथन, बेंजी और एल्सा वो इंफॉर्मेशन निकालने में कामयाब हो जाते हैं। एल्सा एक डबल एजेंट है, इसलिए वो इंफॉर्मेशन की पेन ड्राइव लेकर भाग जाती है। एथन और बेंजी उसका पीछा करते हैं। इसी दौरान वो ब्रेंट और लूथर से मिलते हैं। एल्सा भाग जाती है वो पेन ड्राइव लेकर। बेंजी एथन को बताता है कि उसने एक कॉपी बना ली थी उस ड्राइव की। एल्सा एम आई सिक्स के लिए काम करती है और वो एम आई सिक्स के चीफ को पेन ड्राइव दे देती है। चीफ एटली एल्सा को लेन के पास वापस भेज देता है डबल एजेंट बना के। दूसरी तरफ बेंजी एथन को बताता है कि ये पेन ड्राइव एनक्रिप्टेड है और ये एक रेड बॉक्स है। Red box government secrets transport करने के लिए यूज किए जाते हैं और इसको एक ही इंसान खोल सकता है और वो खुद है प्राइम मिनिस्टर। ईथन कहता है कि हमें पीएम के पास जाना चाहिए, इससे पहले लेन उन तक पहुंचे। ब्रांड सीआईए हेड हनले को कांटेक्ट करके सारी बात बता देता है। यहाँ ब्रांड उसको ये भी बताता है कि ईथन पीएम को किडनैप करने वाला है। हनले ये बात चीफ एटली को बताता है और ये दोनों पीएम को एक सिक्योर रूम में बुलाते हैं ताकि पीएम को सारी बात बता सकें।
इधर लेन बेंजी को किडनैप करके उससे पेन ड्राइव अनलॉक करने का कहता है। पीएम चीफ एटली के साथ एक रूम में चले जाते हैं। यहाँ ब्रांड पीएम को बताता है कि ईथन के पास एक रेड बॉक्स है जिसके जरिए वो सिंडिकेट को पकड़ना चाहता है। सिंडिकेट का नाम सुन के पीएम एटली से पूछता है कि सिंडिकेट को खत्म करने का कहा था तुमसे। यहाँ पीएम चीफ एटली को इंक्वायरी की धमकी देता है, जिसपे एटली पीएम को बेहोश कर देता है और हमें पता चलता है कि ईथन ने एटली का मास्क पहना था ताकि सीआईए चीफ हनले को सारी सिचुएशन दिखा सकें। यहाँ से ईथन पीएम की मदद से पेन ड्राइव अनलॉक करता है और उसमें बिलियंस ऑफ डॉलर्स की फंडिंग इंफॉर्मेशन होती है। ईथन ये इंफॉर्मेशन यूज करके लेन को ट्रैप करता है और लेन प्रूफ के साथ पकड़ा जाता है। सिंडिकेट को शट डाउन कर दिया जाता है। लेन को पुलिस के हवाले कर दिया जाता है। इल्सा ईथन को बाय कहकर चली जाती है।